कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको रेडीमेड कॉल्स चाहिए तो आप मेरी चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करते ही आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% एलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वह आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। अभी तक आप लोग हमारे साथ WhatsApp Group और Telegram में नहीं जुड़े हुए हो तो डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह का लिंक अवेलेबल है, आप जुड़ सकते हो। और ये वीडियो स्किप किए बिना देखिएगा और लास्ट का पोर्शन ठीक से देखिएगा, उसमें आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा गया है। सो ग्रीव्स कॉटन को मैं पर्सनली ट्रैक कर रहा हूँ। ये कंपनी को बहुत ही इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेगमेंट के अंदर अच्छी कंपनी है ये, ठीक है। ओला में जिस तरह से फायरिंग का फायर का न्यूज़ आया है, ग्रीव्स कॉटन का एक भी व्हीकल में ऐसा कोई डैमेज नहीं हुआ है। So that is a good thing. Fundamentally company अभी भी बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है। फंडामेंटली कोई इश्यू नहीं है ये कंपनी में। मैं ज़रूर से बताऊंगा कि स्टॉक हायर लेवल से काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट में हमें मिल रहा है, 50% डिस्काउंट के साथ ये स्टॉक मिल रहा है। This is a portfolio stock, Greaves Cotton एक पोर्टफोलियो स्टॉक है, ठीक है। मंथली के ऊपर भी अगर हम देखते हैं तो अभी भी स्टॉक का लेवल अच्छा है और मेरे हिसाब से किसी को बाइंग करना हो यहाँ पर, ठीक है, सो कर सकते हैं हम। कौन से लेवल पे बाइंग करना चाहिए I am I will tell you guys. So मैं आपको ऐसा सजेशन दे रहा हूँ कि जब तक स्टॉक 150 के ऊपर जब तक ये स्टॉक निकलना स्टार्ट नहीं करता है सो तब तक आप लोग मत बाय कीजिए, ठीक है। ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव अगर आपका विज़न है, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव अगर आपका विज़न है तो 150 के ऊपर जब तक ये स्टॉक नहीं निकलता है तब तक आपको कुछ नहीं करना है। और अगर आपका विज़न पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो का है, लाइक आप नेक्स्ट आने वाले दिनों में, महीनों में इस स्टॉक को होल्ड करना चाहते हो तो एसआईपी मोड पे भी आप एक इस स्टॉक को बाय कर सकते हो। और मैं आपको एक रेंज बता रहा हूँ, इस रेंज में अगर किसी को भी लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से बाय करना हो, एवरेज आउट करना हो तो भी आप कर सकते हो। 137 से लेके 126 rupees, it's a very important range, ठीक है। यहाँ पर किसी को भी बाइंग करना हो आप ज़रूर से बाइंग कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करना पड़ेगा, वो है 120 रुपीज़ का। सो ग्रीव्स कॉटन के अंदर अगर इतना रिस्क अगर आपको किसी को लेना हो और फंडामेंटली अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर इस स्टॉक के अंदर आपको पैसा लगाना है तो आप ज़रूर से पैसा लगा सकते हो, ठीक है।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।